रोनमेटर बात कर रहा हूं तो Brisbane Hit vs Adelaide Striker के बीचे मैच खेला जाने वाला है मैच बहुत बर्दस होगा Brisbane Hit already एक मैच जी चुकी है और तगड़ा मैच जी ती है मेल वोने स्टार्स को हडा के आ रही है तो कैसे sessions खेलना है मैच कैसे घटेगा प्रीच कैसा हो सकता है प्लेइंग 11 क्या होने वाला है कुण कुण से खेलना है नहीं खेलना है एक हुजड़ बात करेंगे और डियू 11 टीम भी बताई जाएगी तो वीडियो को एक सेकंड ही मिस मत करिएगा पूरा वीडियो जरूर देखिएगा चलिए सबसे पर माइल नमर जर्करीज देखिए नगे हमारा वाट्सब नमर है मैस रेटर कुछ भी चाहिए सेशन मैस प्रेडिक्स नमर पर कॉंटक्क कर सकते हो लाटवर प्रेडिक्सन जीरो सी मैं दिख रहा होगा सब इसमॉल में सब्सक्राइब करके जोइन हो सकते हो जाहिए जॉइन कर ये फायदा उठाई है ये डेमो का हमारा एक पैतालिस कल नौ बजे ये मैच खेला जाने वाला है इंडियस रेंटाइम से दो फरनल मैच है वेधर कैसा है वेधर काफी प्लीजन्ट है बीज डिज़ियर टेंपरेटर है क्यांसे अब्रेन अल्मोस नेट थोड़ा इंज्वाइब करेंगे आप अनदर वन शिक्स्टी सेवेंटी वाला टार्गेट से वन सेवेंटी टार्गेट यहां पर इस्पेक कर सकते है और यह जो एवरेज टार्गेट होता है यह बिसकिली यह जाहता है चेज होता है तो ध्यान रखिएगा आगे चलते हैं मैं बताता हूं आपको इस मैच में तोटल जो है वो 69 मैच इसमें से 40 बार फॉस्ट बैट 28 बारी सेटेंड बड़ा इसको लग जाता है उसके बाद लगता है कि चेज होता नहीं बीग बस की यह खासियत रही है वेन्यू डैमेंसिंस बड़े होते हैं इसके वेसे यह होता ह देखने को मिलता है एक सो पचास से नीचे 17 बार लगा है 152 169 यहां पर अगर बात करें तो लगा है 19 बार और 172 184 बार लगा है और ज्यादा यहां पर देखे कोई भी बीवेल के जो मैचेस हैं वो हाई स्कोरिंग होते नहीं है ज्यादत है मतलब मैक्सिमम टाइमस यह नहीं देखने को मैं लग रहा है हर दिन लग रहा है और यह चेज भी होड़ा है आज कभी मैंसे कि 175 लगा चेज नहीं हुआ लगेगा लग रहा है लेकिन लगता नहीं है काफी जादा यहाँ लग हखेसेी बने रही है लिमिट को बचा के रखिए बढबाद मत होने दीजिए आज भी हमने इंपी नहीं दी एक्जीट कराई प्रॉपिट ही बना वागे दिया फ्लास्टी में देख सकते हैं ठीक है ब्रिस्बेन हीट एक सो चववन मारी अडिलेट नहीं चेज करबाई 17 रहन से जीत वहीं जात है इन दोनों के बीच कहीं मैच है पिछले साल माला और दो उन उनों ही डिफेंड कराया है प्रिस्बेन हीट में कोई हाई टोटल नहीं है एक्ज शिया असे डिफेंड है ठीक है छे विएट पेसर सको तीन गेर को आप्र शुक्तविक्ट ने के बावजूद यहां पे इन्ज़ॉए करते बॉलिंग अब पेसर सकर रहा है में यहां जो है यह फॉस्ट इनिंग को थोड़ा एडवांटेज देता है यह पिछ ऐसे भी 170 उत्र का टार्गेट लग जाता है वेन्यूस बढ़े होने के बावजूद यहां पे तो लचेज होता नहीं है भी भी अधिया डिलेटेस्ट है कि 161 मारी फिर यहां पर यहां पर यह भी डि होई जाएगा ऐसा पैटर्ण चलगा अब देखने को बनता है किस तरह से एक साल पीछ बिएव करेगा लेकिन पीछ ऐसा ही कुछ बिएव करने वाला है 170 का भी टार्गेट बहुत अच्छा होने वाला है इस एक 70 रन से जीथी दो विगट पेसर को दो विगट इस पीनस को तो यह तो देखने को मिल रहे हैं यहां पर कि पेसर को मिल रहे हैं तो अच्छा कासा यहां पर सपोर्ट है अब अब बात करते हैं दोनों टीम के तरफ से ट्रफ से ट्राइकर बी आर्टी सॉर्टिस में आ गया है सब्सक्राइब कोई पॉसिबल चेंजेश होने के चांसे ज्यादा कर लेते हैं लास्ट पांट इन फोटीनाइं फंद्रह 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 अठारह पांच जवर्दास प्लेयर है लेकिन पिछला साल इनका कुछ अच्छा गया नहीं मिस्टर बीवियल भी है हाइस हमेशा से पेट रहे है हरीकें फालो ने छोड़ दिया अब यहां पर यह बटक रहा है ठीक है एज हो गिया है बॉलिंग भी कर लेता है लेकिन थोड़ा सुलो खेलता है वैट्स में जेम्स बेजली चार से प पिछले साल पीटेन में भी कुछ खास परफॉर्म किया नहीं है है इस साल भी प्लेयर परफॉर्मिंग किया है इसके साथ जा सकते हो आपके अर्टन बना सकते हो अच्छा प्लेयर भी है हेट-टू-एड में सबसे बेस्ट ऑप्शन अगर कैप्टन के लिए बात रहे तो म आखा यहां गर वैटनिंग किया दा ख्यालिस सत्रह जीरो औटी नैंग किया है बिसलीन जीरो तीन चाद बॉलिंगों पर जाला प्रोकिस रथा बैतिंग थिकट था कर लेता है ब्रेंडर डॉकिट 1001 ठीक है चैमरा घ्मरान वोइस का बात करें तो यहां पर 0-1-1-0-0 जिन्दी थोड़ते 0-2-2-1-4 ठीक है बेन में ठीका बात कर लेते हैं तो 1-4-1-4-1 है ठीक है यह बॉलिंग करता है और ठीक ठीक बॉलिंग कर रहा है विकेट लगा लाएं डीसेंट यह मैं ठीक है आगे चलते हैं उस्मान ख़जा का बात करते हैं पर लिए लिए अच्छे ओप्सन है इनके पास लगातार परफॉर्म करके आ रहे हैं सैम बिलिंग ठारा दर्च शेत्तर जीरो दो कैप्टन बना लीजे ग्रैंड लीग में बहुत जवर्दस प्लेयर है बिग बैस में खास करके यह डॉमिनेट करता है ठीक है लास्ट मैस् मैंने कभी इनको परफॉर्म करते वे नहीं देखा है माइकल नेसर जीरो और तालिस बैटिंग नहीं मिला डीन भी फिर तीन लास्ट मैस में इन्हों नहीं विकेट निकाला है दो या तीन विकेट कमर तोड़ी है तभी यहां पर जीत रहा है फिर दो दो जीरो चार जरूर पिक करना है वाइस कप्टन की ये ग्रैंड लिंग में एक अच्छे होक्त है पॉल वाल्टर का बात करें तो छबीस एक सताइस तीन है तालिस ठीक है जेवियर बटलर एक जिरो तीन एक जिरो ठीक पर बॉलर है बॉलिंग कर रहा है परफॉर्म करता है उससे च्छा में हर मैच में भी को पहुंड देता है और जात रभी विश्णोरी टाइप बॉलर है विथ नहीं देता है लेकिन लाइन लेंद इनके पास अच्छा है और इस्पीन उतना होता नहीं है जातर गूगली पर डिपेंड करता है और चलिए इन ही प्लेस को लेते हैं जो मैंने सबसे पहले तो सैम बिलिंग्स उसमान खौजा मुन्रो ट्रैविस एड अगर खेलते हैं तो वेलें गूट रहेगा माइकल नेसर मैथ्यू शॉट डियार्थी शॉट पेन जेवीर बातलर वेसेगर स्पेंसर जॉंसन तो अब कैप्टन के लिए बात करें तो माइकल नेसर क कैप्टन नोड आउट और वाइसदेन डियार की इसवालिंग्स या फिर जाइस कैप्टन मैथ्यू सॉट याफिर कैप्टन मैथ्यू सॉट हेट्टुेएड में जा सकते हो ऐलॉंग विद्ध को अगर पिक करना है ग्रैंड लीग के लिए तो ग्रैंड लीग में आपके पास अप्शन हो जाते हैं टैम बी लिंग को कैप्टन और वाइस कैप्टन या पर उस्मान फोजा या फिर माइकल ने सरके साथ जा सकते हैं या फिर मैथ्यू शॉट एक अच्छे ऑप्शन होने वाले जो बहुत बैटन मॉल से कर डिब्यूट करके जाएंगे ठीक है इस साल राजिस काने अब लेवल नहीं है तो एक सेट पर जरूर है डिले डिले डिस्टाइबर से कोई भी डाउट हो कोई भी पॉसिबल चेंजर हो